ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर। आप देख रहे हैं Money9 का स्पेशल शो Money Central. स्टूडियो में चर्चा के लिए मेरे साथ Money9 के एडिटर anshuman tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। खबरों पर से पर्दा हटाइए सर, आज सबसे बड़ी खबर कौन सी है?
Money Central के सभी दर्शकों का स्वागत है। आज हमारे पास कई खबरें हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण खबर चीन से आ रही है। भारत और चीन के व्यापार को लेकर हमारे पास कुछ नई जानकारियां हैं जो बिल्कुल बायकॉट चाइना या चीन के साथ जो रिश्तों में में, आ, में, में खींचतान है उससे बिल्कुल अलग बाजार में कुछ दूसरी ही कहानी लिखी जा रही है। हम आज इस पर बात करेंगे। ये आज की सबसे बड़ी और विशेष खबर है।
चलिए, तो चीन पर व्यापार में क्या चल रहा है इसकी पड़ताल होगी विस्तार से, लेकिन इसके अलावा और क्या होगा, इसके अलावा रूस से क्या होगा, अन्य खबरें कौन सी होंगी, इसके लिए देखते हैं ऑन द शो. तो शुरुआत होगी, क्यों नहीं हो पाया Rupee-Ruble का व्यापार, सीमा पर रार लेकिन चीन से बड़ा व्यापार, 5G देर से आएगा, महंगा भी आएगा, GST पर नए फॉर्मूले पर क्या मानेंगे राज्य, कोई फॉर्मूला बन रहा है वो अंशुमान जी बताएंगे, क्यों नहीं मिले सरकारी बॉन्ड्स के ग्राहक और क्यों फीकी पड़ने लगी क्रिप्टो की दुकानें। जी हाँ, क्रिप्टो के कारोबार पर, कारोबार पर भी आज चर्चा होगी। शुरुआत Rupee-Ruble Trade की, जैसा मैंने बताया, भारत और रूस के बीच फिलहाल Rupee-Ruble पेमेंट माध्यम से कोई व्यापार नहीं होगा। बुधवार को सरकार ने आधिकारिक तौर पर इसकी घोषणा की। वाणिज्य सचिव बीवीआर सुब्रमण्यम ने कहा कि फिलहाल Rupee-Ruble पेमेंट माध्यम से व्यापार की कोई योजना नहीं है। सरकार फिलहाल उन भारतीय निर्यातकों की रूस में फंसी पेमेंट निकलवाने का प्रयास जरूर कर रही है जिन्होंने युद्ध से पहले फरवरी में एक्सपोर्ट किया था। सर, क्यों नहीं हो पाया ये व्यापार, कहां अटक गई इसकी गाड़ी? चर्चाएं काफी थी।
शुभम, हम लोगों ने Money Central में बार बार इस पर चर्चा की थी और जब काफ़ी चर्चा थी उस समय हमने कहा था कि तकनीकी तौर पर और वित्तीय तौर पर यह संभव नहीं है कि भारत रुपए और रूबल का व्यापार कर सके, और उसकी प्रमुख वजह है रूबल एक तो बहुत कमज़ोर करेंसी है इस समय दुनिया की, और दूसरी चीज़ यह है कि भारत की निर्भरता रूस पर काफ़ी ज़्यादा है, यानी जो ट्रेड का बैलेंस है, जो व्यापार का बैलेंस है, वो रूस के पक्ष में है। और तीसरी महत्वपूर्ण चीज़ है कि रूस से तीन ही चार बड़ी चीज़ें भारत इंपोर्ट करता है रक्षा के अलावा, क्योंकि रक्षा एक दूसरे चैनल से ट्रेड होने वाली चीज़ है, उसमें फर्टिलाइजर, उसमें प्रेशस जेम्स यानी मूल्यवान पत्थर और थोड़ा बहुत कच्चा तेल या उससे जुड़ी हुई चीज़ें हैं। और अब ये स्पष्ट हो गया है, इसके पीछे बहुत सारी कूटनीतिक खींचतान रही है, हम लगातार इसे बताते रहें। इस पर आप अमेरिका के साथ ताजी टू प्लस टू वार्ताओं का असर देख सकते हैं। पूरी दुनिया में में रूस को लेकर, खासतौर से मारियोपोल और बुचा के नरसंहार के बाद रूस को लेकर जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में माहौल बन रहा है, उसे भी देखते हुए आधिकारिक रूप से सरकार ने यह कह दिया कि हम रूस के साथ Rupee-Ruble Trade खोलने नहीं जा रहे हैं। इसी क्रम में अगर आप देखें तो ये भी घोषणा कर चुकी हैं भारत की तेल कंपनियां कि वो रूस का कच्चा तेल नहीं खरीदेंगे।
नहीं खरीद रही।
कारण हालांकि उसमें यह बताया गया कि रूस का कच्चा तेल के कच्चे तेल में सल्फर का कंटेंट ज़्यादा होता है और इसलिए उसे भारत में रिफाइन करना मुश्किल है, ये बात भी पहले से स्पष्ट थी कि रूस का कच्चा तेल खरीदकर भारत में रिफाइनिंग संभव नहीं हो पाएगी। भारत के निजी रिफाइनरीज पहले ही रूस के कच्चे तेल को अपने आ, अपनी बाइंग बास्केट से हटा चुकी हैं।
हटा चुका
तो अब कुल मिलाकर पूरी कोशिश इस बात की है कि भारतीय निर्यातकों का जो भी पैसा फंसा हुआ है रूस में उसे निकाला जा सके। यूरो चैनल के जरिए एक दो बैंक्स जो सैंक्शन से बाहर हैं, प्रतिबंधों से बाहर हैं, उस यूरो चैनल के जरिए वो पैसा भारत के निर्यातकों को दिलवाने की कोशिश चल रही है।
वापस दिलाया जा सके। सर, इसके अलावा और कोई बड़ा अपडेट?
एक बड़ा अपडेट शुभम रूस से यह आ रहा है कि रूस यूक्रेन युद्ध के कारण रूस में जो ग्रेन का व्यापार है, अनाज का व्यापार है, वो पूरी तरह ठप हो चुका है।
बिल्कुल
रूस के अनाज पर मेना रीजन की, मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका का जो हिस्सा माना जाता है, जिसमें कि इजिप्ट, लेबनान जैसे देश हैं, उनकी बड़ी निर्भरता रूस के गेहूं पर और फर्टिलाइजर पर, उर्वरकों पर है। अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में इस तरीके का माहौल बन रहा है जिसमें यह माना जा रहा है कि अगर ये युद्ध और लंबा खिंचा, ये सैंक्शंस तो चलेंगे ही लंबे, तो इन देशों में अनाज की कीमतें बढ़ेंगी और भुखमरी की स्थिति आ रही है। और उसे देखते हुए यूरोपियन यूनियन के देशों ने कल चर्चा की है। फ्रांस जो यूरोप का सबसे बड़ा अनाज या एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर है, उसने एक नए इनिशिएटिव की, की का सुझाव दिया है जिसका नाम फार्म कहा गया है। इसके जरिए सस्ती दरों पर आ, इस अफ्रीका के का जो कॉन्टिनेंट है, जो रूस के अनाज पर निर्भर है, उसे अनाज की आपूर्ति की जाएगी। यूनाइटेड नेशंस का जो फूड ऑर्गेनाइजेशन है फाओ, उसने भी ये कहा है कि वो इस तरीके की सप्लाईज पर जो वित्तीय सहायता होगी वो यूनाइटेड नेशंस के जरिए दिलाने की कोशिश करेगा। भारत ने भी अपनी तरफ से वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की में जिन देशों को रूस के अनाज की आपूर्ति रुक रही है या नहीं हो रही, उन्हें अनाज सप्लाई करने की बात कही है। तो ये ह्यूमैनिटेरियन मानवीय आधार पर एक महत्वपूर्ण खबर है, लेकिन इसका बाजारी पहलू ये है कि दुनिया ये मान रहा मान रही है, स्वीकार करने लगी है शुभम, कि यूक्रेन और रशिया का गेहूं लंबे समय तक अब बाजार में उपलब्ध नहीं होगा और इसलिए गेहूं और बाकी फसलों की कीमत या कमोडिटी के प्राइसेस में जो बढ़ोतरी है वो लंबे समय तक जारी रह सकती है।
बाजार में नहीं आएगा, दिख रही है और हम देख भी रहे हैं लगातार बाजार में वो कीमतों की कीमतों पे वो रिफ्लेक्ट हो रही है जो आपूर्ति टूटेगी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आपको ध्यान होगा दो दिन पहले Money Central में अंशुमान जी ने, हम लोगों ने 5G पर चर्चा की थी और जिसमें बताया था कि ट्राई की सिफारिशें शायद कंपनियों को पसंद नहीं आएंगी क्योंकि कंपनी कुछ ज़्यादा की उम्मीद लगाए बैठी थी। इससे हुआ ये कि 5G की गाड़ी अटक गई। और क्या हुआ 5G पर, कौन-कौन से मोर्चे पर क्या-क्या बातें चल रही हैं, देखिए Money9 की इस स्पेशल रिपोर्ट में।
अगर आप भी 5G device खरीदने के बाद इसकी लॉन्चिंग का इंतजार कर रहे हैं तो ताजा खबरें आपको मायूस कर सकती हैं, क्योंकि मसला यह है कि देश में 5G की लॉन्चिंग टेलीकॉम ऑपरेटरों और सरकार की लड़ाई इक्विपमेंट्स पे मचे पचड़ों में बुरी तरह से उलझ गई है। मतलब आपके वीडियो से ज्यादा बफरिंग 5G की लॉन्चिंग में हो रही है।
कहानी यह है कि 5G स्पेक्ट्रम की रिजर्व प्राइसिंग को कम रखने के लिए टेलीकॉम ऑपरेटर पहले से प्रेशर बनाए हुए थे। इस चक्कर में ट्राई की सिफारिशें भी लंबे वक्त तक अटकी रहीं। तमाम हीला हवाले के बाद ट्राई ने स्पेक्ट्रम प्राइसिंग पर अपनी सिफारिशें दे दी हैं और ये दाम 35 से 40 फीसद तक कम रखा गया है। सरकार को उम्मीद थी कि कंपनियां उसकी जय जयकार कर उठेंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Cellular operators association of India यानी सीओएआई ने कहा है कि स्पेक्ट्रम की रिजर्व प्राइसिंग में 90 फीसद की कटौती होनी चाहिए। संगठन का ये बयान स्पष्ट करता है कि मौजूदा प्राइसेस पर कंपनियां बढ़ चढ़कर बोलियां लगाने के मूड में नहीं है और अगर ऊंचे दाम पर कंपनियां आएंगी तो 5G आ भले जाए, लेकिन ना तो सुलभ होगा और ना ही सस्ता। अब ये तो सरकार के लिए बड़ी उलझन वाली बात पैदा हो गई है। खैर, मसला केवल प्राइसिंग का नहीं है। ट्राई ने सिफारिश की है कि प्राइवेट 5G नेटवर्क खड़ा करने के लिए दूसरी कंपनियों को भी स्पेक्ट्रम आवंटित किया जाना चाहिए। इनमें टाटा कम्युनिकेशंस, एल&टी और टेक कंपनियां शामिल हैं। टेलीकॉम ऑपरेटर कतई नहीं चाहते कि प्राइवेट इंटरप्राइजेज नेटवर्क्स को 5G दिया जाए। टेलीकॉम ऑपरेटर पूरी कमाई अपने जेब में रखना चाहते हैं। सीओआई ने कहा है कि टेलीकॉम इंडस्ट्री के रेवेन्यू में कंपनियों की हिस्सेदारी 30 से 40 फीसद के करीब है और ऐसे में इंटरप्राइजेस को स्पेक्ट्रम मिला तो टेलीकॉम ऑपरेटर्स का धंधा ही बैठ जाएगा। ऊपर से इतना महंगा स्पेक्ट्रम। सो ट्राई की सिफारिशें आते ही रार फैल गई है। भारत में 5G क्रांति की राह में एक नहीं तमाम रोड़े हैं। एक मामला 5G गियर्स यानी इक्विपमेंट्स का है। सरकार चाइनीज कंपनियों को एंट्री करने दे नहीं रही है। खासतौर पर वावे और ZTE सरकार के निशाने पर हैं। अब टेलीकॉम ऑपरेटर्स के पास एक तो ऑप्शंस काफी कम हैं, दूसरा गैर चाइनीज इक्विपमेंट्स हैं भी महंगे। इन इक्विपमेंट्स के वेंडर चुनने के लिए सरकार ने एक सख्त दायरा तय किया है। अब स्पेक्ट्रम पर एक दफा फिर लौटते हैं तो ट्राई की सिफारिशों के हिसाब से ऑपरेटरों को 3300 से 3700 मेगाहर्ट्ज बैंड में प्रति मेगाहर्ट्ज 317 करोड़ रुपए चुकाने होंगे। देश भर में सर्विसेज मुहैया कराने के लिए जरूरी 100 मेगाहर्ट्ज के लिए एक ऑपरेटर को कम से कम 31,700 करोड़ रुपए जेब से निकालने होंगे। 2016 और 2021 की तरह इस दफा भी सरकार के लिए बड़ी चुनौती 700 मेगाहर्ट्ज बैंड के लिए बोलियां मंगाने की है। यानी कंपनियां इस बार भी शायद ही इस बैंड में अपनी बोलियां दें। खैर, अभी तो सरकार को इन पर अपना आखिरी फैसला लेना है, लेकिन ट्राई की सिफारिशों पर ही जैसा रायता फैला है उसे देखकर लगता नहीं कि हाल फिलहाल में सरकार 5G के झंझट को सुलझा पाएगी। तब तक आप अपनी डिवाइस लेकर बैठे रहिए और इसमें 5G के सिग्नल आने का इंतजार कीजिए। Money9 के लिए प्रवीण शर्मा।
सर, प्रवीण शर्मा जी की ये रिपोर्ट दो चीज़ों पर आ, आ, उठाती है, दो मुद्दों को उठाती है प्रमुखता से। पहला मुद्दा है प्राइसिंग का, कि आएंगी कंपनियां नहीं आएंगी, आएंगी तो 5G आ भी जाएगा तो क्या सस्ता आएगा, और दूसरा मुद्दा है कि प्राइवेट कंपनियों को क्या स्पेक्ट्रम दिया जाए। दोनों पर आपकी टिप्पणी।
शुभम, पहली चीज प्राइसिंग है, क्योंकि 5G आएगा इस बात की संभावना है कि 5G आ जाएगा, पर 5G मिलेगा सबको ये सस्ता होगा, ये बिल्कुल दूसरी चीज है। और अब कंपनियों ने, उद्योग ने इस बात पर स्टैंड लिया है कि कम से कम स्पेक्ट्रम की कीमतें नब्बे फीसदी होनी चाहिए। हमारे लिए समझना जरूरी है, इसमें कोई साइंस नहीं है कि आपको जो मिलने वाली मोबाइल सर्विस है उसमें सबसे बड़ा हिस्सा स्पेक्ट्रम के चार्जेस का होता है, सबसे बड़ी लागत स्पेक्ट्रम के चार्जेस की होती है। इसके अलावा जो इन्वेस्टमेंट है वो सब वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट है, जिसमें चाहे वो बीटीएस बनाना हो या टावर लगाना हो या स्विचिंग सिस्टम्स लगाना हो, लेकिन स्पेक्ट्रम की जो की जो कॉस्ट है जो सरकार लगातार लेती है वो मोबाइल कंपनियों के दरों का बड़ा हिस्सा होती है। और 5G को लाने के लिए कंपनियां ये मान रही हैं कि ना तो उनके बजट इस बात के लिए अलाउ कर रहे हैं, ना उनकी डेट बैलेंस शीट के, कर्ज में डूबी हुई कंपनियां हैं भारत में, और दो ही कंपनियां, तीन कंपनियां हैं, उनके पास इतना पैसा नहीं है, तो वो इस बात के लिए दबाव बना रही हैं कि स्पेक्ट्रम को नब्बे फीसदी तक उसकी कीमत काटी जाए, यानी सरकार को आमतौर लगभग मुफ्त के भाव 5G का स्पेक्ट्रम देना होगा जो सबसे प्रीमियम सर्विस है, तब आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि 5G सस्ता होगा।
स्पेक्ट्रम देना हो
तो अगर इसके बाद तो बीच का कोई मामला निकलता है, मान लीजिए कीमतें 50 से 60 फीसदी कम की जाती हैं, तो 5G आएगा, पर वो मासेस के लिए नहीं होगा, वो कुछ क्लास के लिए होगा, जो उसे अफोर्ड कर पाएंगे उनके लिए होगा।
क्लास के लिए
और ये एक खतरा साफ दिखाई दे रहा है। दूसरी एक और बड़ी डिबेट शुरू हो रही है, क्योंकि टीआरआई का कहना है कि 5G केवल दो कंपनियों या तीन कंपनियों तक सीमित ना रहे, प्राइवेट 5G नेटवर्क बनाने की भी छूट दी जाए, खासतौर से इंटरप्राइजेस के लिए, कंपनियों के लिए जो अपने 5G नेटवर्क को बनाएं, उसमें भी वो लाइसेंस देना चाहते हैं। ये पूरी तरह से एयरटेल और जियो के, के भविष्य के कारोबार के, के पर सीधा असर पड़, पड़ने की संभावना है इस, इस प्रस्ताव से। और इसलिए यह भी एक मोर्चा खुला हुआ है कि ये कंपनियां क्या प्राइवेट 5G नेटवर्क बनाने की इजाज़त देंगी। और इस प्राइवेट 5G नेटवर्क वाला जो हिस्सा है इसमें भारत के ब्रॉडबैंड ऑपरेटर भी हैं, इसमें यहाँ तक कि इंटरनेट कंपनियां भी हैं, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर भी हैं, सोशल नेटवर्क कंपनियां भी हैं। वो चाहती हैं कि 5G की पूरी सर्विस केवल दो कंपनियों के नियंत्रण में या जो हम बाजार में मोनोपोली या ओलिगोपोली देख रहे हैं उसमें सीमित ना रहे। तो ये काफ़ी खींचतान है, इसमें अंतिम फैसला सरकार को करना है और बार बार उसे ये तय करना है कि वो लोगों को सस्ती सेवा देना चाहती है या लोगों को इस, या स्पेक्ट्रम बेचकर उससे ज़्यादा पैसा जुटाना चाहती। और हमेशा भारत की स्पेक्ट्रम नीति इन्हीं दो चीज़ों के, इन दो परस्पर विरोधी ध्रुवों के बीच उलझी रहती है और वही बात हमें 5G के लिए सामने दिखाई दे रही है।
कमाना चाहती है, बिल्कुल। तो और स्पेक्ट्रम की कीमत ही या स्पेक्ट्रम से मिलने वाली मिलने वाली राशि ही ये तय करेगी कि आपको 5G सस्ता मिलेगा या नहीं।
भारत और चीन के बीच व्यापार लगातार बढ़ता जा रहा है। 2022 की पहली तिमाही के दौरान भारत और चीन के बीच व्यापार 15 फीसद तक बढ़ गया। चीन के कस्टम विभाग की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार जनवरी से मार्च 2022 के दौरान भारत और चीन के बीच 31 अरब डॉलर का व्यापार हुआ। हालांकि इस व्यापार में अधिकतर हिस्सेदारी चीन की ही है। जनवरी से मार्च के दौरान चीन ने भारत को 27.1 अरब डॉलर का निर्यात किया। 2021 के दौरान भारत और चीन के बीच व्यापार रिकॉर्ड 125 अरब डॉलर तक पहुंच गया था। दो बड़ी बातें, एक तो व्यापार बढ़ा और दूसरा उसमें भी बड़ी हिस्सेदारी चीन के पक्ष में है, क्योंकि चीन 31 में से 27 अरब डॉलर हमें निर्यात कर दे रहा है और हम उसको केवल 4 अरब डॉलर ही निर्यात कर पाते हैं। सर, भारत के व्यापार घाटे की रोशनी में अगर हम चीन की हिस्सेदारी देखें या चीन का व्यापार देखें, क्या स्थिति नजर आती है?
शुभम, ये भारत के विदेश व्यापार का का एक बहुत महत्वपूर्ण दूसरा हिस्सा है। अभी हमने पिछले पंद्रह दिन पहले, सात दिन पहले भारत के निर्यात में रिकॉर्ड बढ़ोतरी और बहुत सारी सारी ऐसी घोषणाएं सुनी थी जो महत्वपूर्ण थी, जो ज़रूरी थी, पर उनके पीछे जाकर देखें तो हमें भारत के सारे विदेश व्यापार के पीछे चीन खड़ा दिखाई देता है। 2015-16 से, बल्कि 2017-18 से माने तो सरकार लगातार इस बात की कोशिश में लगी हुई है कि चीन के आयात पर निर्भरता कम की जाए और इसके लिए पूरा पीएलआई स्कीम्स का जो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स हैं उनको बढ़ावा दिया गया। कई बार कई जगह क्षेत्रों में लाइसेंस दिए गए जहां कंपनियां अपना उत्पादन बढ़ा सकें, लेकिन वैसा अभी तत्काल नजर नहीं आ रहा। और आंकड़े जब भीतर से खोलें तो आपको दिखाई देता है और चौंकाने वाले बात दिखाई देती है। जैसे कि जनवरी से मार्च की तिमाही में भारत का कुल व्यापार घाटा करीब करीब छप्पन बिलियन डॉलर के आसपास है, उसमें से तेईस बिलियन डॉलर का व्यापार घाटा अकेले चीन के साथ के साथ है।
हम्म, चीन के साथ है, ओके,
यानी जितना व्यापार घाटा भारत पूरे दुनिया के अन्य देशों से व्यापार में कर रहा है उसका आधा लगभग सीधा सीधा आपको दिखाई देगा चीन के साथ हो रहा है। इस, ये इस ग्राफ में दिखाई देता है। अगर आप आ, पिछले साल जनवरी से दिसंबर का आंकड़ा देखें, कैलेंडर ईयर का आंकड़ा देखें, तो उस हिसाब से भारत का जो टोटल व्यापार घाटा है वो करीब एक सौ चौंसठ दशमलव पाँच चार बिलियन डॉलर है। उसमें लगभग सत्तर बिलियन डॉलर, 69.5 बिलियन डॉलर का व्यापार घाटा अकेले चीन के साथ है। यानी भारत के विदेश व्यापार में चीन की हिस्सेदारी लगातार बढ़ी ही नहीं है, बल्कि एक बड़ा हिस्सा वो घेरता चला जा रहा है।
चीन के साथ,
पिछले साल चाइना का जो एक्सपोर्ट था इंडिया को करीब करीब छियालीस परसेंट बढ़ा था, छियालीस फोर्टी सिक्स पॉइंट टू परसेंट बढ़ा था, जबकि इंडिया का एक्सपोर्ट चाइना को चौंतीस परसेंट ग्रो किया था। अब ये तो हुए बड़े नंबर, इसके भीतर उतरे शुभम तो हमें दिखाई देता है कि चीन भारत को निर्यात क्या कर रहा है। चीन के कस्टम्स ने आज जो ने अपने बयान में, में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दी जो भारत के लिए चिंता की बात है, शोचनीय बात है कि हमें यह सोचना पड़ेगा कि हमारी निर्भरता किन चीजों के लिए है। भारत का सत्तर percent electronic device import, component import चीन से होता है। इसके बाद भी कि हम भारत में हमने पीएलआई के लिए पैसे लगा रखे हैं, बजट से पैसा देकर कंपनियों को उत्पादन बढ़ोतरी की आ, की छूट दी जा रही है, लेकिन अभी भी भारत में बनने वाले मोबाइल फोन या भारत में बनने वाले स्मार्ट टीवी दरअसल चीनी ही हैं, चीन के ही हैं, वो भारत के नहीं हैं, क्योंकि उनमें अधिकांश कंपोनेंट चीन से आते हैं और इंपोर्ट होते हैं।
चीन ही है, सही बात है,
तो हमने चीन को रिप्लेस करने के लिए केवल चीन के ब्रांड्स को तो यहाँ बता स्थापित कर दिया, पर वो कंपनियाँ अपने कंपोनेंट का इकोसिस्टम लेकर नहीं आई भारत में। में वो सारे इकोसिस्टम अभी भी वहाँ से इंपोर्ट हो रहे हैं। और हमने और उसकी वजह यह है कि हमें भारत में अभी भी चीन के के, के ही बने फ़ोन भी मोबाइल फ़ोन महँगे मिल रहे हैं, क्योंकि हम उस पर इंपोर्ट ड्यूटी लगाते हैं और इंपोर्ट के कारण वो महँगे होते हैं।
केवल असेंबली यहाँ हो रही है, इम्पोर्ट ड्यूटी
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि पिछले दो तीन साल के अंदर भारत के फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में बहुत सारे चेंजेस आए, दवाओं की बहुत सारी मांग बढ़ी। भारत का लगभग साठ से सत्तर परसेंट जो एपीआई है, जो रॉ मटेरियल है, जो बल्क ड्रग है दवाओं का, वो भी चीन से इंपोर्ट हो रहा है। ये दो बड़े कंपोनेंट हैं जिन पर भारत की निर्भरता चीन पर है और ये कम नहीं हुई है, तमाम कोशिशों के बाद बढ़ती जा रही। अगर आप बायकॉट चाइना के पूरे राजनीतिक आयोजनों को और उस, उसको अलग भी जाने दें तो व्यवहारिक रूप से भी देखें तो भारत का इलेक्ट्रॉनिक्स और भारत का फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, उसके अलावा बहुत सारे और उद्योग भी निर्भर है। दूसरी तरफ भारत चीन को क्या निर्यात कर रहा है? चीन के ने बताया है कि भारत ने, ने की तरफ से चीन को जो सबसे बड़ा निर्यात, निर्यात है वो आयरन ओर है। अब यही हमारे व्यापार की, की सबसे बड़ी चुनौती दिखाई देती। हम कच्चा माल भेज रहे हैं चीन को, हम आयरन ओर भेज रहे हैं जिसको वैल्यू एडिशन करता है, और हम वहां से फिनिश्ड प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, हम वहां से कंपोनेंट्स खरीद रहे हैं जो हमारे यहाँ अंदर आते हैं।
खरीद रहे हैं
ये भारत के, के, आ, के चीन की, का, की व्यापारिक परिस्थिति। और आने वाले समय में यदि भारत, ये तब के उन दिनों की बात है शुभम, जब भारतीय अर्थव्यवस्था मंदी के दौर में थी, डिमांड नहीं थी, उत्पादन नहीं हो रहा था।
मंदी के दौरान
अगर आने वाले समय में अगले छमाही में और अगले एक साल में भारत में अपनी प्री कोविड लेवल की डिमांड आ जाती है, कारें बिकने लगती हैं, बाकी चीजें बिकने लगती हैं, तो शायद चीन पर हमारी निर्भरता कम नहीं होगी और ज्यादा बढ़ जाएगी।
और बढ़ जाएगी। बिल्कुल। चलिए अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। दो से तीन दिन पहले ही आपको याद होगा कि Money Central में अंशुमान जी ने और मैंने डिस्कस किया था बिजली के संकट को लेकर। बिजली का संकट अब सरकार की भी चर्चाओं के केंद्र में आ गया है। बिजली का संकट कहीं और ना गहरा जाए, इसके लिए सरकार ने पावर प्लांट्स तक कोयले की सप्लाई बढ़ाने के लिए कदम उठाया है। केंद्र सरकार ने पावर प्लांट्स के लिए 25% तक कोयले की टोलिंग की अनुमति दे दी है। ध्यान रखिएगा, टोलिंग क्या होती है ये भी अंशुमान जी से समझेंगे। इस कदम से पावर प्लांट के नजदीक वाली कोयला खदानों को का, का 25% कोयला पहुंचाया जाएगा ताकि बिजली उत्पादन प्रभावित ना हो। केंद्रीय कैबिनेट ने इसको मंजूरी दे दी है। साथ ही बिजली उत्पादन बढ़ाने के लिए घरेलू कोयले में 10% आयातित कोयले को मिक्स करने का, ब्लेंड करने का भी प्रावधान किया गया है। सर, ये कदम मौजूदा स्थिति को में कितना कारगर होगा जब हम शॉर्टेज देख रहे हैं, बिजली नहीं आ रही है, कितना कारगर होगा, और उससे पहले ये टोलिंग क्या होती है ये समझा दीजिए।
हाँ, टोलिंग से पहले हम ये समझें कि टोलिंग की ज़रूरत क्यों पड़ी है। आ, टोलिंग आ, टोलिंग एक पहले हम टोलिंग को ही समझ लेते हैं। टोलिंग एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें जो सरकारी बिजली कंपनियां, उत्पादन कंपनियां हैं, उनको शुभम माइंस अलॉट की जाती हैं, जिसको हम कोल लिंकेज कहते हैं पावर की भाषा में। में हर आ, बिजली कंपनी के पास कुछ सुरक्षित माइंस होती हैं जहाँ से उनको कोयला मिलता है। टोलिंग के तहत सरकार ने इन माइंस को, इन बिजली कंपनियों को ये इजाज़त दी है कि उनके पास जो कोयला खदानों में उन्हें कोयला उपलब्ध है या जिस आपूर्ति की उनको गारंटी दी गई है उसका कुछ कोयला वो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स को बेच सकते हैं, यानी प्राइवेट बिजली कंपनियों को कॉम्पिटिटिव बिडिंग के आधार पर बेच सकते हैं और उसके बदले वो कंपनियां जो बिजली प्रोड्यूस करेंगी वो स्टेट की ग्रिड में या नेशनल ग्रिड में सप्लाई करेंगी।
बेच सकते हैं, की जाएगी,
ये इसलिए किया गया, इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ी है क्योंकि कोयले की भयानक किल्लत सरकार स्वीकार कर रही है और कल कोयला कंपनियों के साथ, कोल इंडिया के साथ, बिजली उत्पादन ढांचे के साथ सरकार में लंबी बैठकों का दौर चला है। और ऐसा क्यों हो रहा है, इसकी जड़ समझना हमारे लिए ज़रूरी है। भारत में शुभम करीब एक सौ तिहत्तर पावर प्लांट हैं इस समय, जिनकी कोयले की कुल डिमांड, जो डेली डिमांड है वो दो लाख दो सत्ताईस सौ पचपन हजार टन के आसपास है। चुनौती यह है कि इन एक सौ तिहत्तर पावर प्लांट्स में से केवल 18 पावर प्लांट ऐसे हैं जो पिट हेड प्लांट हैं, यानी जो माइंस के बिल्कुल करीब लगे हुए हैं, जहां से कोयले कोयला पहुंचाने में देर नहीं लगती है।
ओके, पास में है
तो अगर आप उनके पास कोयले का स्टॉक देखो तो उनके पास इक्यासी दिनों का कोयले का स्टॉक है।
कोयले का स्टॉक,
लेकिन इसके बाद 155 पावर प्लांट जो देश के तमाम हिस्सों में, तमिलनाडु से लेकर पंजाब तक और महाराष्ट्र से लेकर नॉर्थ ईस्ट तक बिखरे हुए हैं, उनके उन 155 पावर प्लांट्स की स्थिति नॉन पिट हेड मानी जाती है, यानी वहां से खदानें मीलों दूर है, किलोमीटरों दूर हैं, उनके पास कोयला नहीं। और वहां देखिए आप फर्क, केवल 28 दिन का स्टॉक है और कुछ में 12 दिन का और 10 दिन का स्टॉक बचा हुआ। इनकी टोटल डिमांड तो पिटहेड वाले प्लांट्स की जो टोटल डेली डिमांड है वो केवल पाँच सौ छियालीस हजार टन है और जो नॉन पिटहेड वाले प्लांट है उनकी करीब दो हज़ार बाईस सौ टन पर डे की डिमांड है। और इन्हें कोयला मिल सके इसके लिए ये ज़रूरी है कि अब कि कोल की सप्लाई की आपूर्ति की का तौर तरीका बदला जाए, इसलिए ये फैसला लिया गया।
फैसला लिया गया था, बिल्कुल। चलिए अब अगली खबर जो बहुत मुख्य खबर है, इंपॉर्टेंट खबर है, वो ये कि हमें आपको पता है कि जून 2022 में राज्यों को दिया जाने वाला कंपनसेशन खत्म हो रहा है। इसके बाद पूरा कोऑर्डिनेशन बिखर ना जाए, राज्य बिगड़ ना जाए, इसके लिए केंद्र सरकार ने एक फॉर्मूला तैयार किया है जिससे कि GST की व्यवस्था बनी रहे। क्या फॉर्मूला ये अंशुमान जी से समझेंगे। उससे पहले आप ये समझिए कि GST की दरों में बढ़ोतरी शायद एकमुश्त ना होकर छोटी-छोटी किश्तों में हो सकती है। आज जो रिपोर्ट छपी है उनके हिसाब से केंद्र सरकार के ऊपर फिलहाल महंगाई और राजस्व कमाई के बीच संतुलन बनाने का दबाव है। ऐसे में GST दरों में एक साथ बढ़ोतरी की संभावना कम है। संभावना यह है कि GST की दरें अगले दो साल के दौरान किश्तों में बढ़ सकती हैं। सरकार ने पहले ही साफ कर दिया है कि राज्यों को किसी भी तरीके का कंपनसेशन जून के बाद नहीं दिया जाएगा। ऐसे में राज्य भी केंद्र पर GST की दरों को बढ़ोतरी करने का दबाव बना रहे हैं। यहाँ पे एक चीज तो ये सर समझना चाहेंगे आपसे, क्या ये जो फॉर्मूला है दो बार में तीन बार में GST की दरें बढ़ाने का, इसके बाद राज्य मान जाएंगे? और दूसरा सवाल मेरा यह है कि जिन राज्यों की स्थिति ज्यादा कमजोर है, क्या उनके लिए कोई स्पेशल व्यवस्था की जाएगी?
अब राज्य सरकारों को आधिकारिक रूप से, जो हमारे सोर्सेज का कहना है उनसे बात हुई शुभम, आधिकारिक रूप से राज्य सरकारों को अभी इस फार्मूले की जानकारी दी जानी है। फार्मूला क्या है? फार्मूला यह है कि राज्य सरकारें, राज्य सरकारों को अगर केंद्र कंपनसेशन नहीं देता, चौदह परसेंट की रेवेन्यू बॉयंसी, यानी जो उनका 2016 से पहले का रेवेन्यू का स्तर था, हर राज्य के खजाने में जितना टैक्स आता था उस पर चौदह परसेंट की बायंसी गारंटी की गई थी। वो फार्मूला अगर खत्म होता है तो सबसे पहली चीज केंद्र सरकार या राज्य सरकारों को यह करनी होगी कि उन्हें GST की जो दर है उसे, जो औसत दर है जिस दायरे में सबसे आधा उत्पाद आते हैं, उसे 11 परसेंट से बढ़ाकर 15 से 16 परसेंट पर ले जाना होगा, जो अभी 11 परसेंट पे, यानी 5 से साढ़े पाँच फीसदी का टैक्स आपके ऊपर ये ये चाकू या ये कटार या ये कुल्हाड़ी गिरेगी ही, तभी राज्य इस बात पर सहमत होंगे कि उन्हें उनको कंपेंसेशन के हाँ कंपेंसेशन ना दिया जाए और उसके बदले उनके नुकसान की भरपाई हो सके।
करना, कंपनसेशन ना दिया जाए,
और इससे तमाम सारे उत्पाद 5 से 7 परसेंट की कैटेगरी में जाएंगे, कई सारे उत्पाद 18 परसेंट की कैटेगरी में जाएंगे। केंद्र सरकार इस भयानक दुविधा में फंसी हुई है कि इस समय जबकि महंगाई अपने चरम पर है, तप रही है, अगर इस समय GST में बढ़ोतरी और की गई तो इसका सीधा असर राजनीतिक रूप से तो खराब होगा ही, लोगों की खपत पर और अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा। लेकिन अगर जून तक, जून के बाद राज्यों को कंपेंसेशन नहीं दिया जाना है, जो शायद नहीं ही दिया जाना है क्योंकि केंद्र सरकार के बजट में भी सुविधा बची नहीं है, तो उसे कुछ ना कुछ ऐसा करना होगा जिससे कि टैक्स रेट बढ़ाई जा सके। तो फॉर्मूला यह है कि धीमे धीमे 2 से 3 साल में बढ़ाई जाए। अब कितने राज्य सरकार इस पर तैयार होंगी, कितनी राज्य सरकारें और कितनी राज्य सरकारें इसमें तत्काल बढ़ोतरी चाहेंगी, राजनीतिक नुकसान का नुकसान इसका केंद्र सरकार के सर पर ही जाएगा, क्योंकि बढ़ोतरी की जिम्मेदारी राज्य सरकारें केंद्र पर ही डालेंगी। और एक तो पहलू ये रहा।
डालेंगे,
दूसरा जो महत्वपूर्ण पहलू है कि इसके बाद भी ये बढ़ोतरी हो भी जाए और अगर ये बढ़ोतरी लंबी टलती है तो कई सारे ऐसे छोटे राज्य जिनके पास कोई उत्पादन नहीं, जो केवल कंज्यूमर राज्य हैं, GST का बंटवारा भारत में प्रोड्यूसर और कंज्यूमर स्टेट्स के बीच में है। जो कंज्यूमर स्टेट्स हैं जहां पर कोई उत्पादन नहीं होता, जिन्हें कोई टैक्स नहीं मिलता, उनका क्या होगा? उन्हें इस व्यवस्था के तहत अगर कोई कंपेंसेशन नहीं मिला तो उनका उनका अपना जो स्टेट टैक्स है या जो स्टेट GST है वो इतना पर्याप्त नहीं होगा कि उनके खर्चे चला सके।
खर्चे चल सकें,
इसके लिए शायद GST काउंसिल में एक प्रस्ताव आएगा जिसमें कि इन इन विशेष रूप से जो जो चुनौतीपूर्ण राज्य हैं जिनके रेवेन्यूज टूटे हुए हैं उनके लिए शायद कोई स्पेशल पैकेज लाया जाए या GST काउंसिल उनके लिए स्पेशल पैकेज की व्यवस्था करे। अभी पैकेज फ्री नहीं होगा, इसके लिए भी कहीं ना कहीं कोई सेस, कोई ना कोई टैक्स, कुछ ना कोई कोई ऐसी व्यवस्था केंद्र सरकार को करनी होगी जो जो अंततः हमारी आपकी जेब पर ही आएगी।
जेब पर ही भारी पड़ेगी,
यही पेचीदगी थी, यही उलझन थी जिसके कारण GST काउंसिल की बैठक टाल दी गई जून तक, जो अब होने वाली थी। शायद केंद्र सरकार इन सारे फार्मूलों फार्मूले को तैयार करके राज्यों के पास भेजेगी और फिर GST काउंसिल की जून की जो सबसे महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है उसमें हमें यह पता चलेगा कि GST का चाकू कब तक कितना चलेगा, धीरे धीरे काटेगा या एक बार में काटेगा और कैसे काटता रहेगा। एक चीज इस पूरी व्यवस्था से शुभम स्पष्ट हो जाती है कि पेट्रोल, डीजल, बिजली और रियल एस्टेट, इन्हें फिलहाल फिलहाल GST के दायरे में लाए जाने की संभावना अगले एक दो साल तीन साल तक तो नहीं दिखाई देती है, जो मौजूदा राजस्व की परिस्थिति या राज्यों के या केंद्र सरकार के बजट की परिस्थिति दिखाई देती है।
दायरे में नहीं लाया जाए। बिल्कुल। एक और बहुत महत्वपूर्ण खबर जो आपकी और हमारी जेब से सीधी जुड़ी हुई है, वित्त वर्ष 2023 की पहली नीलामी में सरकारी बॉन्ड को ग्राहक नहीं मिले।
सही सुना आपने, सरकारी बॉन्ड बिकने आए और उन्हें ग्राहक नहीं मिले। करीब पंद्रह करोड़ मूल्य के सरकारी बॉन्ड अनबिके रह गए। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आरबीआई उन्हें जिस यील्ड पर बॉन्ड बेचना चाहती थी, ग्राहक उससे ज्यादा की उम्मीद लगाए बैठे थे। ग्राहक कौन? बैंक। इससे साफ संकेत मिलता है कि आने वाले दिनों में कर्ज पर ब्याज की दरें बढ़ने वाली हैं। आपको बता दें कुल तेरह हजार करोड़ रुपए के बॉन्ड आरबीआई लेकर पहुँचा था और ग्यारह हजार चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के बॉन्ड ही बिक सके। किस भाव पर? सवा सात परसेंट पर, सात दशमलव दो पांच फीसद पर। सर इसका क्या मतलब है? एक तो पंद्रह सौ करोड़ के बॉन्ड नहीं बिके, एक तो वो बात ठीक है, और सवा सात परसेंट पर कट ऑफ रेट क्या संकेत देती है ये?
रिजर्व बैंक बॉन्ड बाजार की जो आ, आ, को लेकर परेशान है और ये बात मॉनेटरी पॉलिसी की चर्चाओं के बाद निकलकर सामने आने लगी थी। जिस दिन मॉनेटरी पॉलिसी आई और रिजर्व बैंक ने ब्याज दरों में कोई बढ़ोतरी नहीं की, स्टांस भी नहीं बदला, उसी दिन हमने Money Central में कहा था कि बॉन्ड बाजार रिजर्व बैंक की बात और सरकार की बात नहीं सुनेगा। हम पिछले साल भी परिस्थिति देख चुके हैं कि सरकार के बॉन्ड को रिजर्व बैंक ने स्पाइक कर, रिजर्व बैंक ने रखा और बॉन्ड मार्केट ने रिजेक्ट कर दिया, स्पाइक कर दिया। उसकी वजह यह है कि बॉन्ड मार्केट ने समझ रहा है कि भारत में ब्याज दरें सवा सात और साढ़े सात फीसदी तक जाएँगी, जबकि इन्फ्लेशन सात फीसदी के आसपास है और उन्होंने विस्तार से इन्फ्लेशन की जरूरतें बताई हैं। तो वो केंद्र सरकार की साख चाहे कितनी भी बड़ी हो, लेकिन वो महँगाई से कम दर पर केंद्र सरकार को कर्ज देना नहीं चाहते और इसलिए बहुत मुश्किल से तमाम, और ये सरकारी बैंक ही हैं, इसको खरीदने वाला कोई बाहर से नहीं आता है, लेकिन वित्तीय बाजार की यही महत्वपूर्ण ताकत है कि वो केंद्र और राज्य सरकार, राज्य सरकारों को, को उन्हीं शर्तों पर पैसा देता है जिन शर्तों पर वो सही समझता है, क्योंकि वो सरकार के ही बैंक है।
नहीं चाहेंगे, समझता है,
और इसलिए कि सरकार का पूरा बॉन्ड इशू सब्सक्राइब नहीं हुआ। पिछले साल भी ऐसा हुआ था, बल्कि पिछले साल तो रिजर्व बैंक को अपने बॉन्ड के ऑक्शन टालने पड़ गए थे, वापस लेने पड़े थे और सरकार की साख होने के बाद भी बॉन्ड को ग्राहक नहीं मिले थे।
टालने पड़े थे, बिल्कुल
और ये इस बात का संकेत है कि रिजर्व बैंक अब ज्यादा दिनों तक ब्याज दरों में बढ़ोतरी नहीं रोक सकता। शायद जून की पॉलिसी रिव्यू में 25 बेसिस पॉइंट के रेपो रेट की बढ़ोतरी का संकेत देना पड़ेगा और वो ना भी दे तब भी बॉन्ड बाजार ने ब्याज दरें बढ़ने का ऐलान अपनी तरफ से कर दिया।
नहीं रोकेंगे, संकेत दे। सर आरबीआई ने कुछ सात साल के बॉन्ड भी जारी किए, वो क्या मसला है?
आ, वो यही तरीका आमतौर पर 10 साल के बॉन्ड्स जारी किए जाते हैं, पर 7 साल का बॉन्ड शायद आरबीआई इस बात इसलिए लेकर आया है कि कम से कम बॉन्ड यील्ड को थोड़ा ठंडा किया जा सके, कूल ऑफ किया जा सके और कम समय के शॉर्ट टर्म डेट, डेट के जरिए केंद्र सरकार के कर्ज कार्यक्रम को मदद दी जा सके। 7 साल के बॉन्ड को शुभम थोड़ा सा थोड़ा समर्थन भी ठीक ठाक बाजार में मिला है।
मिला था, बिल्कुल। चलिए चलते चलते आखिरी और सबसे ज़रूरी खबर तो नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ जो लोग क्रिप्टो में निवेश करते हैं उनके लिए खबर जरूर ज़रूरी है। Cryptocurrency कारोबार पर सरकार का टैक्स लगाना भारी पड़ा है। एक अप्रैल से अब तक भारत में क्रिप्टो एक्सचेंजों पर कारोबार में करीब पिछहत्तर फीसद की गिरावट आई, यानी कि अगर पहले सौ रुपए का कारोबार होता था अब पच्चीस रुपए का रह गया। सरकार ने एक अप्रैल से क्रिप्टो कारोबार पर तीस फीसद टैक्स लगा दिया था। इसके अलावा एक जुलाई से एक फीसद टीडीएस लगाने का भी प्रावधान है।
वजीर एक्स, कॉइन डीसीएक्स, यूनो कॉइन जैसे प्रमुख एक्सचेंज पर कारोबार में भारी गिरावट आई है इस टैक्स के लगने के बाद। सर, क्या माने सरकार बजट में जो प्रावधान लेकर आई या जो कदम उसने उठाया वो कारगर साबित हुए?
क्रिप्टो धीरे धीरे सिमट रहा है। कम से कम हाँ, क्रिप्टो के पूरे कारोबार में या क्रिप्टो एक्सचेंजेस के पूरे कारोबार में जो बाकी स्टेक होल्डर्स थे, क्रिप्टो एक्सचेंज अभी भी डटे हुए हैं, कोशिश में है समझाने की, पर जो बाकी स्टेक होल्डर्स थे, जब हम बाकी स्टेक होल्डर्स की बात करते हैं तो हम बात करते हैं बैंकर्स की, जिनके जरिए आप खरीद करते हैं और अपने वॉलेट से पैसा क्रिप्टो में डालते हैं। हम बात करते हैं नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन की, जो इन पेमेंट को, आ, को, को चैनलाइज करता है। इन सबने एक तरह से क्रिप्टो एक्सचेंजेस को वो संकेत देने शुरू कर दिए हैं जो शायद एंड के या खत्म होने के संकेत हैं। कॉइनबेस, कॉइन डीसीएक्स, वजीरएक्स को ने में यूपीआई से पेमेंट डिसेबल कर दिए गए हैं। इनका कहना है कि वो नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन के साथ बात कर रहे हैं, बट अब यूपीआई के जरिए आप क्रिप्टो की खरीद नहीं कर सकते। कॉइनस्विच कुबेर की तरफ से ऐसी सूचना आ रही है, जो चर्चा है कि उनके सारे पेमेंट ऑप्शंस बंद कर दिए गए हैं। जो मोबाइल वॉलेट हैं मोबीक्विक जैसे, इन्होंने भी क्रिप्टो से खरीदारी करने पर रोक लगा दी है। नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन ने आ, ने शायद उसके पास इस बात का संकेत है कि वो आ, क्रिप्टो के कार, के कारोबार को लेकर जो टैक्स के दबाव बन रहे हैं उसके बाद पारदर्शिता के बड़े आ, मुद्दे हैं। अब फिलहाल अभी हम जिस परिस्थिति में, उस परिस्थिति में क्रिप्टो को लेकर पेमेंट के बड़े इशू आने वाले हैं और निवेशकों के लिए, ट्रेडर्स के लिए इसमें बने रहना ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि उनके ना तो वो परचेज कर पाएंगे सामान्य प्रक्रिया में और शायद उनके पेमेंट्स में भी समस्या आएगी आने वाले समय में।
समस्या आएगी बिल्कुल। अंशुमान जी, जब अलग अलग कंपनी ने क्या क्या किया ऐसा बता रहे थे तो मुझे ऐसा फील हो रहा था कि जैसे बिल्ली है वो एक कोने में फंसती चली जा रही है, चारों तरफ से लोग उसे घेरने आ रहे हैं। ये था हमारा आज का Money Central. आपसे अगली मुलाकात सोमवार को शाम सात बजे होगी। कल गुड फ्राइडे है, मार्केट बंद है, छुट्टी है, इस वजह से कल आपसे मुलाकात नहीं होगी। लेकिन हाँ, इतवार को मैं जरूर आऊंगा। रविवार को सुबह सवा ग्यारह बजे अंशुमान जी के साथ Economicom लेकर आऊंगा। Economicom का मुद्दा क्या है सर इस बार का?
अब आप सबको महंगाई पसंद नहीं है, हमें भी नहीं पसंद है। हमारे सारे स्टूडियो में बैठे हमारे फोटोग्राफर भी आ, मुस्करा रहे हैं, उनको भी बिल्कुल महंगाई पसंद नहीं है। पर कोई है देश में ऐसा जिसे महंगाई पसंद है, और वो किसको महंगाई पसंद है, हम इस पर चर्चा करेंगे इस बार के Economicom और अर्थात में।
भाई ये कौन है जिसको महंगाई पसंद है, मुझे भी सुनने का बिल्कुल सर अब उत्सुकता है। तो रविवार को सुबह सवा ग्यारह बजे देखना ना भूलिएगा Economicom. फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।
ही का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।